आज है शुक्रवार और शुक्रवार के दिन सिनेमा घरों में और ओटीटी पर आपके लिए मनोरंजन का खजाना आता है। सिनेमा घरों में ढेर सारी फिल्में रिलीज हो रही हैं तो दूसरी तरफ ओटीटी पर भी एक से बढ़कर एक वेब सीरीज और नई फिल्में आप देख सकते हैं। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि इस शुक्रवार ओटीटी पर और थिएटर्स में आप क्या कुछ देख सकते हैं। साथ ही ये बताऊंगी कि कौन-कौन सी फिल्में थिएटर्स में बहुत अच्छा कारोबार कर रही हैं और आप उस फिल्म का लुत्फ उठा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि इस, इस हफ्ते कौन सी फिल्म आई है। love again फिल्म जो है Priyanka चोपड़ा की, ये एक हॉलीवुड की फिल्म है और ये फिल्म इस शुक्रवार को रिलीज हुई है। Priyanka चोपड़ा की इस फिल्म के बारे में कहा जा रहा है कि विदेशों में ये बहुत अच्छा कमाल नहीं कर रही हैं। इस फिल्म में Priyanka एक ऐसी लेडी के किरदार में है जिसके पति का निधन हो जाता है। उनके पति का रोल इस फिल्म में किया है उनके असल पति nick jonas ने। पति के निधन के बाद वो अपने पति के नंबर पर ही बहुत सारे मैसेजेस भेजने लगती हैं। कुछ दिनों बाद वो नंबर किसी और को अलॉट होता है और फिर वो मैसेजेस उस शख्स के पास पहुंचने शुरू हो जाते हैं। दोनों के बीच मैसेजेस के जरिए बातचीत होती है और फिर धीरे-धीरे Priyanka को नया प्यार मिल जाता है। ये एक कॉमेडी, रोमांस और ड्रामा से भरपूर फिल्म है। love again में Priyanka चोपड़ा का काम अच्छा है। ये फिल्म विदेशों में तो बहुत ज़्यादा नहीं चल रही, अमेरिका में इस फिल्म को कोई खास रिस्पांस नहीं मिल रहा, लेकिन इंडिया में ये फिल्म हिंदी में भी रिलीज़ हो रही है तो हो सकता है कि Priyanka के फैंस उनकी इस फिल्म को जो है सिनेमा घरों में देखने जाए। एक तरफ Priyanka की फिल्म सिनेमा घरों में आई है तो दूसरी तरफ सिटाडेल का एक और एपिसोड आप प्राइम वीडियो पर देख सकते हैं। हर शुक्रवार सिटाडेल का एक नया एपिसोड प्राइम वीडियो पे आ रहा है। इस बार भी आप देख सकते हैं कि किस तरह से नादिया सिंह जो है अपने मिशन में आगे बढ़ रही हैं। दूसरी तरफ एक और जासूसी से भरी फिल्म सिनेमा घरों में आई है और वो फिल्म है IB 71। इस फिल्म में है vidyut jamwal और अनुपम खेर। फिल्म में vidyut jamwal एक ऐसे जासूस के रोल में है जो 1971 के युद्ध के दौरान जिसने बहुत अहम रोल निभाया था और भारत पाकिस्तान के बीच जब युद्ध चल रहा था तो भारत को जहाँ का पलड़ा जो है उसने उसमें भारी करवा दिया था और पाकिस्तान को मुंह की खानी पड़ी थी। तो vidyut jamwal के इस फिल्म IB71 के ट्रेलर को काफ़ी पसंद किया जा रहा है और माना जा रहा है कि ये फिल्म उनके करियर को एक नया आयाम दे सकती है। वहीं सोनाक्षी सिन्हा ने भी ओटीटी पर डेब्यू किया है। उनकी वेब सीरीज दहाड़ प्राइम वीडियो पर रिलीज हुई है। इस वेब सीरीज में सोनाक्षी सिन्हा एक पुलिस इंस्पेक्टर के किरदार में है जो कि एक पुराने केस को खोज निकालती है और मुज-, मुजरिम तक पहुंचती है। सोनाक्षी का ये जो, जो भी ट्रेलर दिखा है, ट्रेलर में उनके काम की बहुत तारीफ हो रही है और उम्मीद की जा रही है कि इस सीरीज में भी सोनाक्षी जो है लोगों का दिल जीतने में कामयाब होंगी।
इस हफ्ते यूं तो ओटीटी पर और थिएटर्स में बहुत सारी नई फिल्में आ रही हैं, लेकिन पिछले हफ्ते रिलीज हुई द केरला स्टोरी की चर्चा भी बहुत हो रही है। इस फिल्म की रिलीज को सात दिन होने वाले हैं और कहा जा रहा है कि इस फिल्म ने अच्छी खासी कमाई कर ली है और बहुत तेजी से ये 100 करोड़ क्लब की तरफ जा रही है। रिलीज होने के छः सात दिन बाद भी हर दिन जो है इसका ये फिल्म जो है 10 से 11 करोड़ तक की कमाई कर रही है। माना जा रहा है कि इस वीकेंड पर भी द केरल स्टोरी को देखने वाले दर्शक सिनेमा घरों में जाएंगे। वहीं सलमान खान की फिल्म किसी का भाई किसी का जान ज़्यादातर सिनेमा घरों से उतर चुकी है। सलमान खान के होते हुए भी ये फिल्म बहुत ज़्यादा कमाल नहीं कर पाई। फिल्म की कहानी लोगों को पसंद नहीं आई, फिल्म का निर्देशन लोगों को पसंद नहीं आया। पूरी तरह से सलमान खान की इस फिल्म को दर्शकों ने एक तरह से नकार दिया। लेकिन कहते हैं कि सलमान खान वो स्टार है जिनकी बकवास से बकवास फिल्म भी 100 करोड़ तक का कारोबार कर लेती है और सलमान की इस फिल्म ने 100 करोड़ से ज़्यादा का बिजनेस कर लिया है और कहीं ना कहीं ये वर्ल्ड वाइड 200 करोड़ तक की कमाई कर चुकी है। लेकिन इस फिल्म ने सलमान के फैंस को निराश किया है। आमतौर पर ईद के मौके पर उनकी आने वाली फिल्में हिट रहती हैं, लेकिन सलमान खान की इस फिल्म को उनकी जो 2017 में फिल्म आई थी ट्यूबलाइट, उसके बराबर जो है बकवास माना जा रहा है। देखा जाए तो सिनेमाघरों में इस हफ्ते love again और IB71 के बीच ही तगड़ी टक्कर होगी। एक फिल्म ऐसी है जो कि हॉलीवुड की फिल्म है, लेकिन उसमें हमारी देसी गर्ल है। दूसरी तरफ vidyut jammwal हैं जिनकी फिल्म के ट्रेलर को पसंद किया गया है। वैसे भी इन दिनों भारत में युद्ध पर बेस्ड फिल्में बहुत ज़्यादा पसंद की जाती हैं और पिछली, पिछले कुछ दिनों में जो भी ऐसी फिल्में आई उनको अच्छी सराहना मिली है। IB 71 के ट्रेलर को पसंद किया जा रहा है, तो मेन मुकाबला जो है love again और IB 71 के बीच है। लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि इन दोनों फिल्मों को द केरल स्टोरी परास्त कर सकती है, क्योंकि उसका जलवा अब भी बरकरार है। सिनेमाघरों में इस फिल्म के लिए दर्शक हर हफ्ते बढ़ते ही जा रहे हैं।